चीज़ों को उनमें इस्तेमाल हुए कच्चे माल के अनुसार छांटें। जैसे ही आप सोकर उठते हैं, सबसे पहले अपने टूथब्रश का उपयोग करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि ये किस चीज़ का बना होता है? जी हाँ, ये प्लास्टिक का बना होता है। जिस प्लेट में आप नाश्ता करते हैं, वो मेलामाइन या स्टेनलेस स्टील की बनी होती है। जिस कपबोर्ड में आप अपनी किताबें या कपड़े रखते हैं, वो लोहे या लकड़ी से बना होता है। जो किताबें आप पढ़ते हैं, वो कागज़ से बनी होती हैं। जो जूते आप पहनते हैं, वो चमड़े, कैनवस या रैक्सीन से बने होते हैं। इस प्रकार हम रोज़मर्रा की अपनी ज़िंदगी में जिन वस्तुओं को इस्तेमाल करते हैं, उन्हें उस कच्चे माल के आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है, जो उन्हें बनाने में इस्तेमाल होता है।